Hello students, आजकेल new session इस्टार्ट हुआ है और मेरे पाज बहुत सारे phones आ रहे हैं बहुत कि sir कौँसी book लों? Sir कोँसी book लों? Sir कौँसी book लों? ट्रेकली लाइफ में success का पहला step ही है कि हम किस book से study कर रहे हैं और कैसे study कर रहे हैं for physics I'll advise to you NCRT is the best book but standard of the NCRT इतना so high standard है कि refresher जो new student आया हुए है in the class 11th बो उसके language को नहीं समझ सकता है follow नहीं को सकता है proper way so मेरी एद्वाइस है कि आप को जो refresher book लीजे प्रदीप ले लीजे या S.L.O.O.D.A. ले ले लीजे कोई other आप refresher book ले लीजे but only one book आपको ले लेणा है one book study is the best study आपने किसी ने कहा है कि fingertips ले लो किसी ने बोला कि ये बुख ले लीजे किसी ने कहा है कि ये बुक लेले से आप वो बुक लेते गए हर बुक के कंसेप्स अलग-अलग हैं किसी बात को समझाने के टेक्निक्स अलग-अलग हैं आप कंफियूज हो जाओगे और प्रैक्टली मैं आपको बता दूँ कि आपको ये एक बुक कर लो और फिर आपको मिलेगा कि आल दे कुस्ट जो इस बुक में वही उस बुक में तो दबेस्ट है कि हमें बहुत कम एफ़र्ट लगे और हमें तब बेस्ट नॉलेज हो उसके लिए प्लीज आप ओनली वन बुक करिए और पहले बेसिक आप स्टॉंग कर लो तो ABCD से आप चलना सुरू करें और XYZ लेविल तक हमें इस्टॉडी करना है तो फार ABCD के लिए आप SLR ओड़ा यह प्रदीप कर लिजे उसके आल कोश्टन्स आप एक साल में नहीं कर सकते हैं आल कोश्टन्स आप प्रदीप और SLR ओड़ा और SLR ओड़ा प्रदीप करने के बाद फिर NCRT के भी कोश्टन्स आपको करने और फिर NCRT आप पढ़ोगे तब आपको रिलाइज होगा के NCRT इस वेरी नाइस बुक बटी स्टार्टिंग में आप समने सकते हैं तो आप इस टेक्निक को अपलाई करें और for CBSC standard और CBSC के बाद ही आप NEET और IIT के लिए preparation करेंगे उसके बाद other steps होगे यह मेरी advice है मैं कुछ books के link सब किस्टम दें सब कुछ link देंगा उससे आप आराम से online आप process करें और पढ़िए further मेरा phone number है कोई other inquiry हो तो आप please मुझे phone करें